चलते चलते हंसते गाते यूं कटे सफर जिंदगी का, सफर जिंदगी का।
नमस्कार, सफ़र ज़िंदगी का ये शो में मैं आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं श्री राजेंद्र पंवार से। हास्य और ओज के कवि होने के साथ साथ ये एक अच्छे मन संचालन के रूप में इनकी पहचान है। तो आइए हम आपकी मुलाकात इनसे करवाते हैं। सर नमस्कार,
नमस्ते मैडम जी, नमस्ते।
हमारे स्टूडियो में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आपकी पूरी टीम का। <laughs>
सर आप मूलतः कहाँ के निवासी हैं?
मैडम जी, मैं आमतौर पर सामान्य व्यक्ति के एक गांव होता है, पर मेरे दो गांव हैं। दो गांव बहरहाल इसलिए हैं कि जो मेरा जन्म स्थान है वो तो कनवास के पास हिंगोनिया एक गांव है, छोटा सा गांव है, वहाँ से मेरी पैदाइश है।
हाँ जी। जी।
लेकिन चूँकि मेरे साथ इसे आप सौभाग्य मानिए कि मेरे मदर फादर दोनों सरकारी कर्मचारी थे। पापा तो मेरे फोर्स में थे और मम्मी मेरी मेडिकल में थी। ऐसे में धुमक्कड़ ज़िंदगी हम लोगों ने जी, कहाँ उनका ट्रांसफ़र रहा और कहाँ उन्होंने नौकरियाँ की, तो उस चक्कर में हम लोग घूमते रहे।
जी जी।
लेकिन जो हमारी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा की जब अपन बात करें तो सीस वाली में हमारा ज़्यादा जीवन यापन हुआ। बचपन हमारा ज़्यादातर वहीं गुजरा और यहाँ तक कि मेरी दसवीं तक की शिक्षा दीक्षा भी, चूँकि मम्मी की सबसे ज़्यादा कार्यशैली, कार्य प्रणाली या उसका कार्यक्षेत्र वो सीसवाली में रहा।
अच्छा।
बारां ज़िले में एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ मेरा बचपन बीता। तो इस तरीके से दो गांव हमारे हो गए हैं और आजकल तो हम कोटा के मूल निवासी हैं।
आप कब से काव्य पाठ कर रहे हैं?
मैडम जी, कविता पाठ तो लगभग मुझे बीस बाईस साल हो गए, मंच पर हो गए बीस बाईस साल तो। लेकिन इसके पीछे एक कहानी ये है कि मैं मंच का व्यक्ति शुरू से ही रहा हूँ, बचपन से ही। जब भी कॉलेज में किसी भी प्रकार की कोई प्रतियोगिताएं होती है या कोई वाद विवाद संवाद वगैरह होता है या कोई नाटक मंचन करना होता है, तो मंच का व्यक्ति मैं शुरू से ही रहा हूँ। और जाहिर सी बात है कि मैं मंच का व्यक्ति रहा तो वो जिसको बोलते हैं धड़कन या वो डर तो मेरे पास नहीं था। तो फिर चूँकि क्या हुआ कि मैं कवि सम्मेलनों का बहुत शौकीन रहा हूँ। कविताएं मुझे, मैंने सूर, मीरा, तुलसी, रहीम, जायसी, विद्यापति, बिहारी, पंत प्रसाद निराला, दिनकर जी, मुनव्वर राणा, सब लोगों को पढ़ा है।
काफ़ी पढ़ा है आपने।
और पढ़ने के बाद मैंने अधिकतर लोगों को जो आज के वर्तमान में पच्चीस तीस साल, बल्कि तीस साल से लेकर आज तक जो कवि मंचों पर हैं, मैंने उनको बहुत बखूबी सुना है। तो मेरा जुड़ाव रहा है और तुकबंदियाँ मैं शुरू से ही करता था।
अच्छा,
तो बचपन से ही मान सकते हैं आप, दसवीं ग्यारहवीं के बाद से मैं मंच का व्यक्ति रहा हूँ।
बचपन से।
और कॉलेज में आने के बाद लगभग ये मान के चले जब मैं बीए फाइनल का विद्यार्थी था तब मुझे लगा कि मैं कविताएं करने लगा हूँ यार।
हम्म।
तो कुछ मेरे दोस्त जो कॉलेज मेरे साथी रहे हैं तो उन्होंने भी मुझे मोटिवेट किया इसके लिए कि नहीं यार राजेंद्र तू अच्छा लिखता है, अच्छा पढ़ता है।
अच्छा।
बोलने में मैं शुरू से होशियार था, ऐसा आप कह सकते हैं, है ना।
हाँ।
मैं अपनी बात को दूसरे के सामने किस तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए, किस तरीके से रखना चाहिए, ताकि सामने वाला अपनी बात को सुने ही ना बल्कि माने भी सही।
जी।
ये कॉन्फिडेंस मेरे अंदर हाँ शुरू से ही होता था।
ये कॉन्फिडेंस भी होना चाहिए।
तो मैं तुकबंदियाँ करता था, उस बात को मैं अच्छे तरीके से कहने लग गया। धीरे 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 मेरा कवि में नाम आने लग गया, कवि कवि कवि। तो फिर बस वहीं से हम लोग कवि हो गए। <laughs> ये था।
जी, बहुत अच्छी। Panwar साहब, आपके काव्य के प्रेरणा स्रोत कौन रहे?
आ, बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल है आपका। जाहिर सी बात है कि आ, किसी व्यक्ति के सक्सेस के पीछे कोई ना कोई ज़रूर होता है।
ज़रूर होता है।
आ, ये एक सार्वभौमिक सत्य है, चाहे वो पेरेंट्स के रूप में हो, वाइफ के रूप में हो, शुभचिंतक के रूप में हो। तो ऐसे में मेरे भी प्रेरणा स्रोत तो बहुत अदब से मैं जिनका नाम लूँगा, जिनको मैंने बहुत बखूबी सुना है।
जी।
मेरा दुर्भाग्य रहा कि मैं उनके साथ में मंच पार्टिसिपेट नहीं कर पाया। श्रद्धेय प्रेम जी प्रेम कोटा के बहुत बड़े और बड़ा नाम था, पूरे हिंदुस्तान के कवि थे और जिन्होंने कोटा को साहित्य जगत में पहचान दिलाई है। क्योंकि मेरा उनके साथ ज़्यादा सानिध्य रहा नहीं, लेकिन उनके बाद जो मेरे को जिन्होंने कहा कि नहीं तुम ये कर सकते हो, तुम्हारे अंदर ये काबिलियत है, तुम्हें ये करना चाहिए, अन्यथा तुम श्रोताओं के प्रति अन्याय करोगे अगर ऐसा नहीं करोगे तो।
हम्म।
तो ऐसे में मैं मेरे आदर्श हैं आदरणीय राजस्थानी और हिंदी दोनों भाषाओं में जिनका दखल है और राष्ट्रपति सम्मानित कवि हैं, आदरणीय दादा मुकुट मणिराज जी मेरे आदर्श हैं, जिन्होंने वो कहते ना कि कविताएं लिखना या किसी भी चीज़ में या किसी में किसी भी स्तर पर आप काम कर रहे हो, लेकिन उसके पीछे आप काम कर सकते हो, लेकिन काम करने के लिए आपको प्लेटफॉर्म भी चाहिए।
अच्छा। हाँ।
उस प्लेटफॉर्म को उपलब्ध कराना भी बहुत बड़ी भूमिका है। माना कि चलेगा टैलेंट ही, जिसमें प्रतिभा होगी वही आगे जाएगा, ये तो तय है, लेकिन उसको एक मंच मिल जाए और उस मंच पर अपना खेल कर जाए या उस मंच पर अपना अच्छा परफॉर्म कर जाए, तो वो उसमें मुकुट जी का बहुत बड़ा हाथ मेरे ऊपर रहा है।
वही जाए ते सहयोग भी बहुत ज़रूरी होता है।
हाँ, तो वो उसके लिए मैं वो मेरे आदर्श हैं, मेरे प्रेरणा स्रोत हैं और मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं, एज ए बच्चे की तरह, दोस्त की तरह ट्रीट करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज भी मेरे बहुत अच्छे संबंध हैं उनसे।
सर, आपने किन किन मंचों पर अपनी प्रस्तुति दी?
मैडम जी, अब मंचों पर तो ये है कि गिनाने लगूंगा तो पूरा यही हो जाएगा <laughs> समय, पर ये कहा जा सकता है कि क्योंकि साउथ को छोड़कर जहाँ हिंदी भाषी क्षेत्र नहीं है वहाँ के अलावा संपूर्ण हिंदुस्तान मुझे कविता नहीं दिखाया है।
कहाँ कहाँ यात्रा की आपने इस काव्य पाठ? हाँ।
वरना चूँकि मेरे साथ थोड़ा सा दुर्भाग्य ये रहा कि मदर फादर बहुत जल्दी भगवान को प्यारे हो गए, तो ऐसी स्थिति में मेरी मेरा जीवन काफ़ी स्ट्रगल किया मैंने लाइफ में।
अच्छा।
और सब करते हैं, हर व्यक्ति के पीछे कहानी होती है, है ना। ऐसा नहीं है कि मैं ही कोई नया हूँ, लेकिन मेरे लिए एक बड़ी चुनौती थी मदर फादर न होना।
हाँ।
ऐसे में छोटे छोटे बच्चों को संभालना थोड़ा सा, और मैं भी एक बच्चा ही था, तो वो थोड़ी सी मेरे लिए दिक्कत थी। लेकिन चूँकि मुझे अपने आप को प्रूव करना था कि मैं एक प्रतिभाशाली बालक हूँ, तो ऐसे में कविता ने मुझे पूरा देश घुमाया है। नो डाउट कविता ने मुझे बहुत कुछ दिया है। नो डाउट कविता ने मुझे बहुत अच्छे मित्र दिए हैं। हर शहर में मेरा मित्र मिलेगा आपको हिंदुस्तान के।
इसमें बाहर यात्राएं रही आपकी कविता के क्षेत्र से?
हाँ, खूब पूरा हिंदुस्तान घूमा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी उपलब्धि मेरी 2013 की रही, जहां मैंने देश का सबसे बड़ा Kavi Sammelan होता है लाल किले का, जिन्हें जिसको हिंदी अकादमी करवाती है, दिल्ली हिंदी अकादमी करवाती है, चयन भी वही करती है।
अच्छा। हम्म।
और 2013 में जिस समय आदरणीय हमारे महामहिम प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने शपथ ली थी, उसके ठीक एक दिन बाद मैंने वहाँ कविता पढ़ी थी और सामने मोदी जी थे, हाँ, पूरी कैबिनेट उनके सामने थी।
जी। बहुत अच्छा। अरे वाह!
तो 2013 की मैंने वो अच्छा लगा था।
बहुत अच्छा सौभाग्य रहा ये आपका एक।
जी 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 बिल्कुल, आप लोगों की दुआएं, श्रोताओं का आशीर्वाद, सबकी दुआओं ने मुझे वहाँ तक पहुँचाया है। और एक बात और मैं इस जगह पे कहना चाहूँगा कि हालांकि मेरी उम्र बहुत कम है, बहुत कम का मतलब ये है कि जिस मुकाम पर लोगों को पहुंचने में, मैं ये तो नहीं कहता कि अभी मेरे से बहुत सीनियर हैं जो बहुत अभी भी गुदड़ी के लाल हैं। ये मेरे साथ आप सकारात्मकता मान सकते हैं या पॉजिटिविटी मान सकते हैं या बड़ों का आशीर्वाद मान सकते हैं कि कहीं ना कहीं मैं जंप लगाते हुए आगे गया, उसमें मेरी प्रतिभा भी एक काउंट होती है।
आशीर्वाद में मान सकते।
लेकिन ये है कि मैं बहुत जल्दी ही इस मुकाम पर आया। तो ऐसे में मतलब नीरज जी को छोड़कर, आदरणीय गोपाल दास नीरज जी को छोड़कर, शायद मुझे नहीं लगता ऐसा कोई कवि बचा होगा जिसके साथ मैंने कविता पाठ नहीं किया हो।
अच्छा।
हाँ, चाहे वो स्वयं शर्मा जी हो, अशोक चक्रधर जी हो, डॉक्टर कुमार विश्वास के संचालन में तो तीन चार बार मैंने कई बार कविताएं कविताएं पढ़ी हैं मैंने।
काफ़ी बड़े कवियों के साथ भी आपकी प्रस्तुति।
और केवल नीरज जी के साथ मेरा ये सानिध्य नहीं हो पाया, बाकी ऐसा कोई कवि नहीं है जिनके साथ मैंने नहीं पढ़ा हो। और हिंदुस्तान में इस समय अगर किसी भी जो वर्तमान में जो मंचों पर चल रहा है, ख़ासतौर पर मैं मंचों की बात कर रहा हूँ। देखिए मैडम जी कि एक तो होता है साहित्य,
जी।
एक होता है मंच मंच तो मंच एक नाटक है, मंच एक शुद्ध रूप से नाटकीयता है।
हाँ।
वहाँ आप बहुत अच्छी बात नहीं हो सकती, लेकिन अगर उसको आपने अच्छे तरीके से कह दिया,
तरीका ठीक होना चाहिए।
अच्छे तरीके से कह दिया तो शायद हो सकता है वो बात प्रभावशाली हो जाए, है ना।
हाँ।
तो ऐसी स्थिति में साहित्य एक अलग चीज़ है। मैं मानता हूँ जीवित साहित्य ही रहता है, अमर आदमी साहित्य से ही होता है, ये तय है, इसमें कोई दोहराई नहीं है, चलता रहता है।
हाँ। पीढ़ी दर पीढ़ी वो चलता रहता है साहित्य।
और साहित्य नो डाउट इसमें कोई दोहराई नहीं है। ये इतिहास को उठाकर अपन देखें तो ऐसी कई क्रांतियां हैं जिनमें साहित्यकारों का बहुत बड़ा भूमिका रही है, बहुत बड़ी भूमिका रही है। चाहे वो कितनी भी बड़ी क्रांतियां का ना हो, उसमें साहित्यकारों की बहुत बड़ी भूमिकाएं रही है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। तो साहित्य से मेरा, मैं ये तो नहीं कहता क्योंकि मैं साहित्यकार होने का दम्भ नहीं भरता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ साहित्यकार होना तलवार की धार पर चलने के बराबर होता है, है ना।
हाँ जी। जी।
उस पर जिस तरीके से आप, हाँ, तो वो बड़ी बात है।
क्योंकि दूसरे को आईना दिखाना है साहित्य।
पर चूंकि मैं मंच का, दरअसल क्या होता है मैडम जी, आप जिनके नज़दीक होते हैं ना, उनका प्रभाव आप पर आता है, जाहिर सी बात है।
आएगा।
तो हम मंचों के इर्द गिर्द रहे, ऐसा कह सकते हैं आप लोग, हम मंचों के इर्द गिर्द रहे और चूंकि जिन कवियों से हम प्रभावित हुए वो मंच के ही कवि थे, हालांकि वो बहुत अच्छे और नो डाउट जिनका बड़ा नाम है साहित्य में भी और कविताओं में भी, तो मंचों की कविताओं में भी हम उनके इर्द गिर्द रहे, तो ऐसे में वो प्रभाव हमारे पर ज़्यादा प्रभावशाली हो गया।
हम्म। अच्छा। आना ही है, साथ जो सहयोग साथ मिलेगा तो जाएगा।
तो हाँ, तो मैं अपने आप को साहित्यकार होने का तो दम्भ नहीं भरता हूँ, पर मंच का मैं एक अच्छा परफॉर्मर लोग मुझे मानते हैं, बस ये है।
अच्छा, बहुत अच्छी बात।
<laughs> ये कृपा है आपकी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
सर, हमने सुना है आपका संगीत से भी जुड़ाव रहा।
आ, ये बहुत गहरा कारण है मैडम जी। पहली चीज़ तो मैं जिस कम्युनिटी से, जिस समाज से बिलोंग करता हूँ, मेरे समाज में यूँ कहा जाए कि हमारी हाड़ौती में कहावत कहते हैं कि अगर हमारा कोल्लू, जिसको कवेलू बोलते हैं हम लोग, वो कोल्लू भी अगर नीचे गिर जाएगा ना तो ताल में गिरेगा,
जी। हम्म।
बच्चा रोएगा तो राग में रोएगा, जिस समाज से मैं बिलोंग करता हूँ।
अच्छा।
अर्थात ये कहा जा सकता है कि मेरे संगीत मेरे खून में है।
अच्छा अच्छा।
मैं जिस, और मेरे पापा तो फोर्स में रहे हैं, इसके बावजूद भी मेरे पापा बहुत बड़े आर्टिस्ट थे संगीत के, अच्छे आर्टिस्ट थे।
अच्छा।
मंचन वो बहुत अच्छा करते थे, बजाते वो बहुत अच्छे थे, गाते वो बहुत अच्छे थे। तो मैं तो उस परंपरा को आगे नहीं बढ़ा पाया, संगीत की परंपरा को, लेकिन मेरा चूँकि शौक रहा, मेरी हॉबी रही, अच्छा सुनना मेरी हमेशा आदत रही है, अच्छा पढ़ना मेरी हमेशा आदत रही है।
हाँ हाँ। अच्छा।
आज भी भले दस मिनट के लिए मेरे घर में एक लाइब्रेरी है पूरी पूरी की पूरी लाइब्रेरी जिसमें कम से कम तीन चार सौ किताबें हैं।
अच्छा।
मैं आज भी भले दस मिनट ही कुछ पढ़ूं पर मैं पढ़ता ज़रूर हूँ।
पढ़ने का शौक।
जी, अच्छे ज़ाहिर सी बात है मैडम, अगर आप अच्छे कवियों को नहीं पढ़ोगे तो आप अच्छा लिख ही नहीं सकते। अच्छी कल्पनाएं आप कर सकते हैं, लेकिन जो शब्दों की जो जादूगिरी है ना, हाँ भाई, शब्दों का अगर आपको चमत्कार पैदा करना है तो जाहिर सी बात है कि आपको अच्छे लोगों को पढ़ना ही पड़ेगा।
हाँ। विचार भी अपने वहीं से सर, आप एक ओज के कवि हैं, तो कोई कविता हमें सुनाइए।
मैं कविता आपको सुनाता हूँ कि माँ शक्त होकर भी ना क्रूर होती है। माँ शक्त तो हो सकती है माँ, पर क्रूर कभी नहीं होती। यही शब्दों का खेल है। माँ माँ शक्त होकर भी ना क्रूर होती है, मैली है मिट्टी कभी ना धूल होती है। और पाँव से रोंदो मत, शीश पर रखो इसे, दोस्तों देश की मिट्टी सिंदूर होती है, दोस्तों देश की मिट्टी सिंदूर होती है। मैं किसी पर आरोप प्रत्यारोप नहीं करता, लेकिन हम विश्व शांति के दूत हैं। हमारा इतिहास इस बात का गवाह है। हमने हमेशा आगे बढ़कर दोस्ती का हाथ बढ़ाया है। हम विश्व शांति के दूत हैं, भारत के सच्चे सपूत हैं, पर गद्दारों के सर्वनाश के सबसे बड़े सबूत हैं। और मुझे किसी को गाली देने का अधिकार नहीं है, लेकिन अगर कोई भी मुल्क हमारी तरफ कुदृष्टि से देखे तो और रुके या न रुके, लेकिन कभी नहीं रुक सकता कहने के लिए।
हाँ।
तो मैं चार पंक्तियां पढ़ता हूं आपके।
जी, ज़रूर ज़रूर।
हम विश्व शांति के दूत हैं, भारत के सच्चे सपूत हैं, गद्दारों के सर्वनाश के सबसे बड़े सबूत हैं। अरे भूल गया पाक तू भारत भूमि को, जो किसी जमाने में हमारा टुकड़ा था, हमारा भाई था, आज इतना दोगला कैसे हो गया?
सही है।
हमारे पुलवामा में शहीद हो गए, कई सारे बरसों से देखते आ रहे हैं, देखो तो सही आप। अरे भूल गया पाक तू भारत भूमि को, प्रताप व पन्ना की जन्मभूमि को, हाड़ी रानी लक्ष्मीबाई जीजाबाई को, भूल गया नमक हराम तू अपनी ही माई को,
क्या बात।
भूल गया पाक तू अपनी ही माई को, भूल गया नमक हराम तुम अपनी ही माई को। और हम क्यों अजय हैं, क्यों हम बड़े हैं? एक पंक्ति में कविता को खड़ी करता हूं, सुनिएगा।
हाँ, ज़रूर।
भूल गया नमक हराम तुम अपनी ही माई को। हम एकता के सूत्र में बंधे हुए मजबूत हैं, इसीलिए हम विश्व शांति के दूत हैं। हम एकता के सूत्र में बंधे हुए मजबूत हैं, इसीलिए हमारी जो जिन जिन धर्मों में हमें बांट दिया जाता है ना, तथाकथित राजनीतिज्ञों के द्वारा, हम वो नहीं है।
हम्म। सही।
हमारा देश तो वसुधैव कुटुंबकम का देश है। हमारा देश में तो सब लोग रहते हैं और अपनी स्वतंत्र लोकतंत्र इसी का तो नाम है।
लोकतंत्र इसी का नाम है। तो हमारे देश में फूट डालोगे राज करोगे रीति हो ही नहीं सकती, हो ही नहीं सकती।
राज करो नीति, हाँ।
हमारे यहाँ सब धर्मों का निवास होता है, सब धर्मों का आदर होता है और हम सब धर्मों के साथ में श्रद्धा के साथ प्यार से बात करते हैं, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी हो। एक कविता जिसने मुझे राजेंद्र से राजेंद्र पंवार बनाया और उसी कविता को मैं अक्सर मंचों पर डिमांड होती है लोगों की, और वो कविता कई जगह प्रसारित भी हुई है।
हाँ जी, ज़रूर।
मैं उसके कुछ अंश आप तक सुनाता हूँ।
सुनाइए।
आप कल्पना कीजिएगा कि एक सैनिक छुट्टियों में घर आया हुआ रहता है और अचानक लड़ाई चल पड़ती है, युद्ध हो जाता है, और युद्ध हो जाता है तो सैनिक को पत्र के माध्यम से बुलाया जाता है।
हाँ जी। हाँ।
कल्पना कीजिएगा आप, हालांकि आजकल तो दूरसंचार के इतने साधन हो गए, लेकिन पत्र के माध्यम से मैंने जिस समय लिखा था उस समय ये इतना बड़ा रोल नहीं था, है ना, मोबाइल इतने नहीं हुआ करते थे।
ये तो आज परिवर्तन है, पहले का तो जो समय।
हाँ, तो पत्र के माध्यम से उस सैनिक को बुलाया जाता है, सैनिक जाने की तैयारी करता है। तब उसका एक घर का दृश्य देखें आप, एक तरफ उसकी माँ, पत्नी, बहन, पिताजी, भाई सब लोग खड़े हैं और उसको विदा कर रहे हैं।
जी।
उसको कैसे विदा किया गया होगा मुझे तो पता नहीं है, लेकिन चूंकि मेरे तो केवल कल्पना प्रारंभ होती है कि शायद मेरे देश के जाबाज सैनिक को इस प्रकार से विदा किया जाता होगा। चंद पंक्तियां मैं आपको पढ़ता हूँ, सुनाता हूँ, और तमाम सुनने वाले श्रोताओं, दर्शकों को भी मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा शब्दों के साथ यात्रा करेंगे तो मैं आपको निवेदन करता हूँ कि मेरी कविता आपके गले तक पहुँचेगी।
हाँ, ज़रूर, ज़रूर।
कि आज ही सेना मुख्यालय से एक पत्र आया है, आज ही सेना मुख्यालय से एक पत्र आया है, युद्ध छिड़ गया है, वीर सिंह को तत्काल बुलाया है। यह सुनकर घर में जैसे पाला पड़ गया था, सन्नाटा छा गया था कि ताला जड़ गया था, पिता का बुढ़ापा अचानक बढ़ गया ऐसे, पैरों पर लखवा, आंखों पर जाला पड़ गया जैसे, बूढ़ी माँ का भी रक्त ठहर गया सा लगता था, बहन का कलेजा जोर जोर से धड़कता था, छोटा भाई धीर सिंह भाई से लिपट गया था जैसे उसका तो सब कुछ लुट गया था, पत्नी न जाने किन ख्यालों में भूल गई थी, पत्थर सी खड़ी थी, पलक झपकना तक भूल गई थी। सारे घर का अजीब सा नजारा था, पर सबके बीच हतप्रत सैनिक बेचारा था। पत्र क्या है, घर की खुशियों पर एक कहर है, पर ताजुब है फौजी के मन में खुशी की लहर है।
क्या?
घर की इस मायूसी को वो पचा न पाएगा, मोह सरिता में बहा तो देश बचा न पाएगा। बोला पिता से आप गरीब कमजोर करेंगे, बोला पिता से आप गरीब कमजोर पड़ेंगे तो मेरे कदम देश हित में कैसे बढ़ेंगे। आशीष देके अपना फर्ज अदा कीजिए, पहले की भांति हंसते हुए विदा कीजिए। आप गरीब कमजोर पड़ेंगे तो मेरे कदम देश हित में कैसे बढ़ेंगे। जननी जन्मभूमि जन्नत और जन्नत से बड़ी है, आपने तो सिखाया था पापा, आज अमल की घड़ी है।
क्या?
सुनकर पिता का तेज लौट आया था। ऐसा दृश्य, पारिवारिक दृश्य देखें आप। सुनकर पिता का तेज लौट आया था, कुछ ना बोले बेटे को गले लगाया था। पिता ने पुनः याद दिलाई आन बान की, मान व ईमान त्याग बलिदान की। माँ ने तब बढ़ करके माथा चूम लिया था। घर का दृश्य देखना आप।
दृश्य।
पूरा नज़ारा आ गया।
माँ ने तब बढ़ करके माथा चूम लिया था, संताप सारे घर का जैसे दूर किया था। जाओ मेरे लाल, ये दिन फिर कब आएगा जब तू मेरे दूध का कर्जा चुकाएगा। दम लेना सरहद से दुश्मन के पैर उखाड़ कर, आगे बढ़े तो रख देना उसका कलेजा फाड़ कर, और पैर पीछे मत हटाना, ये मेरी आन है। मातृभूमि पर न्योछावर होना जननी की शान है। सौगंध मुझको पन्ना की और तुझको चंदन की। सौगंध मुझको, एक माँ इस बात को कह सकती है, सौगंध मुझको पन्ना की और तुझको चंदन की, आवश्यकता आ पड़ी है आज राष्ट्रवंदन की। अरे फिक्र नहीं करते वीर कभी अपनी जान की, गरिमा और महिमा बने रहे बस हिंदुस्तान की। अपनी वीरता से इतिहास नया गढ़ना बेटे, अंतिम सांस तक भी शिव बनकर लड़ना बेटे। और कुर्बानियों पर गर्व करते हैं लोग शान से, कोख धन्य होती है माँ के पुत्र के बलिदान से। वो माँ जानती है कि मेरा बेटा लड़ने जा रहा है, शायद हो सकता है लौट कर ना आए, और क्षमा कीजिएगा नहीं आया तो हमारी एक अतिरिक्त जिम्मेदारी ये बन जाती है कि हम उसे श्रद्धा से याद करें।
बहुत होना चाहिए।
कुर्बानियों पर गर्व करते हैं लोग शान से, कोख धन्य होती है माँ के पुत्र के बलिदान से। और दृश्य देखना आप, माँ के चरण छूकर वह पीछे मुड़ा था, आंखों में आंसू भरकर धीर सिंह खड़ा था। भाई को गले लगा के बोला, चिंता न करना तू, अच्छी तरह पढ़ना धीर, धीरज न खोना तू। फिर बहना को गले लगाया सिर पर हाथ फेर कर, रुआ से देख हंस पड़ा आंखें तरेर कर। अरे पगली, वीर बहने दिल को छोटा नहीं करती, अरे पगली वीर बहने दिल को छोटा नहीं करती, विदा के समय सगुन को खोटा नहीं करती, और काली मां अच्छी नहीं सूरज की ललाई पर, राखी नहीं बांधोगी भाई की कलाई पर। जाते समय का दृश्य, काली मां अच्छी नहीं सूरज की ललाई पर राख।
जाते से
और एक पंक्ति में राखी को सम, राखी को रेखांकित करता हूं। आप भी बहन होंगे, बहन हैं। मेरा मानना यह है कि शायद मैं जो कहना चाहता हूं उसको उतना उतनी हमारी बहनें भी नहीं समझती होगी कि राखी होती क्या है।
हाँ।
मेरे लिए क्या राखी होती है, मैं राखी को एक पंक्ति में रेखांकित करता हूं। काली मां अच्छी नहीं सूरज की ललाई पर, राखी नहीं बांधोगी भाई की कलाई पर। और क्या होती है राखी? काली मां अच्छी नहीं सूरज की ललाई पर, राखी नहीं बांधोगी भाई की कलाई पर। लंबी उम्र की कामना राखी का यह सच है, लंबी उम्र की कामना राखी का यह सच है। राखी राखी बहना की भाई के लिए पूरा का पूरा रक्षा कवच है। राखी बहना की भाई के लिए पूरा का पूरा रक्षा कवच है। एक दृश्य और देखें, फिर देखा उसने मूर्ति एक जड़वत सी खड़ी थी, फिर देखा उसने मूर्ति एक जड़वत सी खड़ी थी, भरपूर यौवन को लिए कुंदन सी छड़ी थी। रूप सरिता देख वह पसीजने लगा, प्रेम की फुहार में वह भीगने लगा। उतर आई उर्वशी जैसे स्वर्ग से, घी पिघलने लगा हो जैसे आग के संसर्ग से, पर संभल कर पल भर में मन का तेज जगाया, काम का बलिदान कर टहाका लगाया। बोला, उदास काहे को हो मेरी रानी, क्या यही शिक्षा देगी थी हमें हाड़ी रानी।
आज जिम्मेदारी तुम पर मुझसे बड़ी है, आज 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 जिम्मेदारी तुम पर मुझसे बड़ी है। जानती हो माता पर संकट की घड़ी है, बेटे का फर्ज पूर्ण करूं अनुमति दो मुझे, विदा करो वीरांगना यो हिम्मत दो मुझे। मुस्कुराई पत्नी, जाओ वीरवर, दुश्मनों पर देश के ढा देना तुम कहर, हर पल तुम्हारे साया साथ बन चलूंगी मैं, हर पल तुम्हारे साया साथ बन चलूंगी मैं, और वापस नहीं मिले तो स्वर्ग में मिलूंगी मैं।
क्या बात।
वो ऐसी वीरांगनाएं मुझे नहीं कहना चाहिए, लेकिन फिर भी मुझे कहते हुए गर्व होता है कि ऐसी वीरांगनाएं राजस्थान में सर्वाधिक पाई गई, राजस्थान में सर्वाधिक है, जो ये कहते हुए बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाती कि मैं शहीद की पत्नी हूँ। वो गर्व करती है, वापस नहीं मिले तो स्वर्ग में मिलूंगी मैं। फिर एक झलक देखा सैनिक ने सबको नह से, चल पड़ा अविलंब वीर अपनी गए से। मैडम जी, हमारे देश के सैनिक कारगिल के उन्नीस सौ निन्यानवे को आप याद कीजिएगा, जब हमारा सैनिक वहां पहुंचता है मुख्यालय पर, पहुंचने के बाद वो कैसे लड़े कैसे नहीं लड़े हमने केवल media, electronic media, print media के माध्यम से जाने,
उन्हीं से जाना।
लेकिन वास्तविकता तो वो जानते जो लड़े। मेरी कल्पना प्रारंभ होती है कि शायद उनको क्या तो सुविधाएं मिल रही होगी, किस प्रकार का उनको सपोर्ट मिल रहा होगा, लेकिन मेरा देश का सैनिक जो जाबाज सैनिक है, चट्टान जैसा सैनिक है, उसकी खुददारी कहां तक हो सकती है। मैं चंद पंक्तियां फिर सुनाता हूं आपको, सुनिएगा कि वो वहां पहुंचता है। और तमाम श्रोताओं से फिर मेरा निवेदन कि एक एक शब्द को पकड़ने की कोशिश कीजिएगा। विशुद्ध Kavita कर रहा हूं। मातृभूमि हित अर्पण होने का संकल्प था, मातृभूमि हित अर्पण होने का संकल्प था, हेडक्वार्टर पहुंचकर मांगा विकल्प था, आदेश मिला जाते ही सीमा पे जाओ तुम, जितना कर दिखा सको करके। ये अजय आहूजा की धरती है मैडम, है ना, तब कहना चाहता हूं। मातृभूमि हित अर्पण होने का संकल्प था, हेडक्वार्टर पहुंचकर मांगा विकल्प था, आदेश मिला जाते ही सीमा पे जाओ तुम, जितना कर दिखा सको करके दिखाओ तुम, देखा जो दृश्य समर का विकराल हो गया, रोके से भी रुका नहीं बूचाल हो गया, साथियों की लाशें देख खोला उसका खून था, दीवाना सा हो गया था छाया वो जुनून था, आगे ही बढ़ता जा रहा था तीर की तरह, दुश्मन का चक्रव्यूह तोड़ा शमशीर की तरह, घोष हर हर बम बम का उच्चारता था वह, पलक झपकते ही सैकड़ों को मारता था वह, बाधाएं तृण मसल कर बढ़ता ही जाता था, दुर्गम पहाड़ियों पर बादशाह चढ़ता ही जाता था, चला कलेजे दुश्मन के फाड़ता हुआ, छाती पर तिरंगा उनके गाड़ता हुआ, और धू धू जलाई चौकियां शमशान की तरह, लंका जलाए वो जैसे हनुमान की तरह।
पूरा दृश्य आपने यहाँ पे बता दिया है।
पीछे ना मुड़कर देखा था, पीछे ना मुड़कर देखा था, चला जा रहा था वो, रंग दे बसंती चोला माई गा रहा था वो।
बहुत अच्छी।
पीछे ना मुड़कर देखा था, चला जा रहा था वो, रंग दे बसंती चोला माई गा रहा था वो। बटालियन के साथी पीछे छूट गए थे, बटालियन के साथी पीछे छूट गए थे। एक पंक्ति में फिर कविता को खड़ी करता हूं और कवि होने का प्रमाण देने की कोशिश करता हूं, सुनिएगा। बटालियन के साथी पीछे छूट गए थे, तन से लहू के झरने उसके फूट रहे थे। बटालियन के साथी पीछे छूट गए थे, तन से लहू के झरने उसके फूट रहे थे, और घावों पर माटी की मलहम धर दी थी उसने, सांगा की याद फिर से ताजा कर दी थी उसने। लड़खड़ा रहे थे पैर, पर वह रुका नहीं था, गजब की जीजी विशा थी उसमें चूका नहीं था, और जज्बा था आजादी का उस सरफरोशी पर, जज्बा था आजादी का उस सरफरोशी पर, गाढ़ी दिया तिरंगा जाकर उसने एल ओ सी पर। खुशी का ठिकाना नहीं था, झूम रहा था, प्रणाम किया मां को, ध्वज को चूम रहा था, और बोलता ही जा रहा था वंदे मातरम वह वीरवर, बोलता ही जा रहा था वंदे मातरम वह वीरवर। इतने में कुछ गोलियां निकली उसका सीना चीर कर। हमने अजय आहूजा को खोया है मैडम, कारगिल का प्रथम शहीद होने का गर्व हम भी करते हैं, लेकिन कवि होने के नाते जो मेरी जिम्मेदारी बनती थी मैंने कहने की कोशिश की है, निवेदन करना चाहता हूं। बोलता ही जा रहा था वंदे मातरम वह वीरवर, इतने में कुछ गोलियां निकली उसका सीना चीर कर, और लहरा के गिरा एक सपूत बलिदानी मोद में, लहरा के गिरा एक सपूत बलिदानी मोद में, विश्राम के लिए लेटा हो बेटा जैसे मां की गोद में। याद किया उसने तब पिता व मात को, वीर पत्नी को, बहन को, प्यारे भ्रात को, मां तुम्हारे दूध को उजाल दिया है, पिता तुम्हारा ऊंचा मैंने भाल किया है, लक्ष्य प्राप्त करके ही दम तोड़ रहा हूं, शान में तुम्हारे सितारे जोड़ रहा हूं, क्षमा करना प्रियतम, इस जन्म में मिल ना पाऊंगा, हो सका तो अगले जन्म में वादा निभाऊंगा। राखी कलाई पर अब भी सुरक्षित है बहना, आशीष मेरा तुम सदा खुशियों में रहना, और भाई धीर जीना सदा स्वतंत्र परिवेश के लिए, क्योंकि सीखा है मैंने प्राण देना सिर्फ देश के लिए। साथियों, मैं एक बात और कहना चाहूंगा कि, अ, सफर जिंदगी का ये जो शो है, अ, सिद्ध और प्रसिद्ध, प्रतिष्ठित और विशिष्ट लोगों को मंच प्रदान करते हैं, और जो, जो व्यक्ति मंच प्रदान करता है, जो चैनल मंच प्रदान करता है, जो शो मंच प्रदान करता है, वो, अ, प्रतिभा को निखारने की बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है। तो जाहिर सी बात है कि मैं इन शो और शो की पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ और एक अच्छा प्रेरणा स्रोत भी है और एक सकारात्मक सोच है। मैं इसके लिए पूरी टीम को बधाई देना चाहता हूँ। आप भी आएँ, मिलें, बातचीत करें, अच्छा लगेगा।
आप हमारे इस शो में आए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करते हैं। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। और आपके सभी दर्शकों का मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। आपकी पूरी टीम को, स्टूडियो की स्टूडियो की जो पूरी टीम है आपकी, उनको सबका आभार प्रकट करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद सर, थैंक यू.